हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट नौ देबेच का जो हम आरे सगरवाल के सोलुशन्स कर रहे थे जो कि स् सब्सक्राइब करने के लिए सबसे पहली स्टेप में क्या करना पड़ेगा एल्सीम लेना पड़ेगा डिनोमिनेटर का ल्सीम ओफ 9 12 18 एंद 3 जब आप इनका ल्सीम लोगे ना तो आप पता चलेगा कि इसका ल्सीम कितना निकल के आएगा 36 यह मेरे कैसे पता किया है मैं आप लोगों को बता देता हूं देखो एक्ष्वल में जो भी ल्सीम होगा ना वह 18 से तो छोता नहीं होगा में जिएम म सब्सक्राइब मतलब जो भी हमारा LCM आएगा वो 18 का multiple ही आएगा I hope आप लोगों को यह समझ में आरी होगी तो मैंने direct हिया चाओ तो proper तरीके से ऐसे लिखे भी इनको क्या कर सकते हो solve कर सकते हो ठीक है अब हमें क्या करना है सबके denominators को 36 बनाने तो 4 upon minus 9 इसको भी हमें 36 बनाना है minus 5 upon 12 में इस 12 को भी कितना बनाना है 36 बनाना है 7 upon minus 18 इसमें minus 18 को भी 36 बनाना है और यहाँ पर minus 2 upon 3 इसमें हमारे को इसको भी क्या बनाना है 3 को भी 36 बनाना है तो minus 9 को 36 बनाने के लिए minus के 4 से multiply करना पड़ेगा तब ही तो minus minus plus होगे 36 बनेगा तो उपर numerator numerator को भी minus 4 से multiply करना पड़ेगा तो उपर बन गया minus का 16 4 4 जा 16 plus minus होगे इसको बनाए होगे तो क्या होगा 12 multiply 3 minus 5 multiply 3 minus 15 होगे उपर मीचे minus 18 को minus 2 से multiply करना पड़ेगा इसको भी क्या करना पड़ेगा minus 2 से multiply तो उपर बन गया minus का 14 फिर 3 को क्या करना पड़ेगा 12 से multiply करना पड़ेगा इसको भी 12 से multiply करना पड़ेगा तो ये कितना मन गया minus का 22 upon 36 अब हमें क्या करना है lowest to greatest के फो में order में arrange करना है तो lowest to greatest कैसे पता करेंगे denominator सबके equal बना दिये जिसका numerator सबसे छोटा होगा वो वाला रहसना नंबर भी सबसे छोटा होगा जिसका numerator सबसे बड़ा होगा वो वाला रहसना नंबर भी सबसे बड़ा होगा तो सबसे छोटा numerator किसका है तो देखो minus 22 सबसे छोटा है सभी negatives में क्योंकि इसकी numerical value बढ़ी है तो minus 22 upon 36 यह सब चे छोटा उससे बढ़ा क्या होगा? minus 16 upon 36 फिर उससे बढ़ा क्या होगा? minus 5 upon 12 फिर उससे बढ़ा होगा minus 15 upon 36 और फिर हो गया minus 14 upon 36 लेकिन हमें तो original form में यह वाले rational numbers दिये वहे थे original rational numbers यह थे तो इनको इसके साफ से लिख देते minus 22 upon 36 एक्टेल में कितना होगा? minus 2 upon 3 उससे बढ़ा कितना होगा? minus 16 upon 36 यानि 4 upon minus 9 फिर उससे बढ़ा कितना है? minus 15 upon 36 वो कितना है? minus 5 upon 12 फिर उससे बढ़ा क्या होगा? minus 14 upon 36 वो कितना है? 7 upon minus 18 आप लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई होगी similar SI question यह है इसको भी हम देखते हैं तो जब LCM लोगे आप इन सब का LCM of 4, 12, 16, 24 वो निकल के आएगा? 48 आप खुद निकाल के देख ले ना तो हमें क्या करना है? सबके denominators को 48 के equal बनाना है minus 5 upon 12 में इसको भी क्या बनाना है? 48 बनाना है sorry 12 upon minus 5 ऊपर क्या है? minus 1 और है minus 7 upon 16 में 16 को भी 48 बनाना है और 9 upon minus 24 में इस minus 24 को भी क्या बनाना है? 48 बनाना है तो 4 को 48 बनाने के लिए 12 से multiply करना पड़ेगा तो numerator को भी 12 से multiply करना पड़ेगा ऊपर बन जाएगा minus 36 आप लोगों को समझ में आ गई होगी minus 12 को 48 बनाने के लिए minus के 4 से multiply करना पड़ेगा minus minus प्लस हो जाएगा और 12 फोर्जा 48 हो जाएगा तो उपर भी हमें minus के 4 से multiply करना पड़ेगा तो minus का 20 5 फोर्जा 20 प्लस minus 20 हो गया फिर 16 को 48 बनाने के लिए 3 से multiply करना पड़ेगा तो minus 7 को भी 3 से multiply करना पड़ेगा तो उपर बन जाएगा minus का 21 minus 24 को 48 बनाने के लिए minus के 2 से multiply करना पड़ेगा तब ही minus minus plus होके 48 बनेगा तो उपर भी हमे minus 2 से क्या करना पड़ेगा multiply तो minus 18 हो गया तो अब देखो इन सब में से जो सबसे छोटा नंबर होगा वो क्या होगा जिसका numerator सबसे छोटा है तो negative में जो सबसे बड़ा नंबर होगा वो सबसे छोटा हो जाएगा तो minus 36 upon 48 सबसे छोटा है उससे बड़ा क्या होगा minus 21 upon 48 फिर उससे बड़ा होगा minus 20 upon 48 और उससे बड़ा form में लिखोगे तो minus 36 upon 48 कितना है minus 3 upon 4 था फिर minus 21 upon 48 कितना है minus 7 upon 16 है उसके बाद में क्या है minus 20 upon 48 कितना था 5 upon minus 12 है और फिर minus 18 upon 48 कितना है 9 upon minus 24 है तो यह हमारा क्या हो गया final result हो गया I hope यह दोनों आप लोगों को समझ में आ गया हूँगे next slide पर बाकी के बचे वे 2 हैं उनको भी हम solve करते हैं इसे आप अच्छे से note कर लीचे अब हम देखते हैं question number इसी का 8 का third और fourth part कैसे solve करेंगे similarly अभी तक आप लोगों नहीं जो concept सीखा है उसी को बार-बार apply करते जाओ तो जिससे की आप लोगों की अच्छे से practice हो जाएगी तो देखो सबसे पहले LCM लेना है 5 10 15 और इन सब का जब LCM लोगें तो वो निकल के आएगा 60 कैसे पता चला कि कि 20 का ही कोई multiple होगा तो 40 होगा एक तो तो 40 में 3ों से divide नहीं हो रहा है 15 से नहीं होता फिर 60 में 3ों बाकी सब से भी divide हो रहा है तो 60 के आगे LCM आ गया तो minus 3 upon 5 है इसको 60 बनाना है 6 से multiply करना पड़े गा इसको भी 6 से multiply करना पड़ेगा minus का 42 upon 60 हो गया ऐसे minus 11 upon 15 तो फिप्टीन को 60 बनाने के लिए हमें क्या करना पड़े 4 से multiply तो उपर Numerator को भी 4 से multiply करना पड़ेगा तो minus का 44 हो गया ऐसे minus 30 upon क्या मान नेगेटिव मान लिया तो आप चाहो तो इसको किसे मल्टिप्लाइ कर लो मैंनस के 12 से मल्टिप्लाइ कर लो तो भी क्या बनेगा वोही बनेगा ठीक है टो यह माइनस का 5-tminaus 46 हो जायगा और यहां plus minus minus माइनस का 36 हो जाएगा तो यहां देखो इसको 20 बनाने के 20 को 60 बनाने के लिए 3 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा तो नुमेरेटर को भी तो माइनस 39 अपॉन 60 हो गया अब क्या करना है डिनॉमेरेटर से इक्वल हो चुके नुमेरेटर को तो चौनं कम्पेर करना जिसका नुमेरेटर क्या हो गा सबसे छोटा वह धोर समय चूर घंप से चुछ घया गा तो मैनस 44 अपॉन 60 अप jut चोटा ऊगा उससे बड़ा क्या होगा अगको माइनस 39 अपॉन 60 हो था, minus 10 upon, minus 7 upon 10, फिर minus 39 upon 60, किसको लिखा वा था, minus 13 upon 20, और minus 36 upon 60, कितना था, 3 upon minus 5, तो यह हमने इनको क्या कर लिया, ascending order में arrange कर लिया, इस वाले question को करते हैं, अब इन सब का, जब LCM लेके दोख होगे, तो वो LCM निकल के आएगा, 84, प्योंकि 42 का कोई multiple होगा, तो 42 में तो इन तो वो क्या होगा, इसका multiple होगा, तो इसको भी 84 बनाना है, तो इसको कैसे बनाया है, देखो, 12 से आप क्या कर सकते हो, multiply कर सकते हो, तो 12 से बन जा कितना हो जाएगा, 80, तो 84 हो जाएगा, तो minus 4 को भी 12 से multiply करना पड़ेगा, तो minus का 48 बन गया उपर, ऐसे ही minus 9 upon 14 है, तो इसक करना है तो इसको क्या करेंगी 14 को 6 से मल्टप्लाइ करें मैंनस 9 को भी 6 से मल्टिप्लाइ करें ये कितना बन जाएगा और नीचे 84 हो गया और ऊपर हो गया माइनस का 54 हो गया ठीक है 95 जब 54 होता है तो minus का हो जाएगा minus का है तो इसलिए फिर यहाँ पर होगा 13 upon minus 28 को 48 बनाने 84 बनाने तो minus 28 को minus के 4 से multiply करना sorry 3 से multiply करना पड़ेगा तो जब 3 time करोगे इसको तो कितना आ जाएगा 84 आ जाएगा और minus minus plus हो जाएगा तो 13 को भी क्या minus minus का 30 नहीं ऐसे ही क्या होगा minus 23 upon 42 में 42 को 84 बनाने तो 84 बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा 2 से multiply करना पड़ेगा इसको भी 2 से multiply करना पड़ेगा तो यह minus का 46 हो जाएगा तो अब सबसे छोटा कुन सा है देखो यह negative में जितना बढ़ा हो चोटा होगा तो minus 54 upon 84 सबसे छोटा हो जाएगा उससे बढ़ा क्या होगा minus 48 upon 84 हो जाएगा 84 है नीचे द्यान रखना मैं बार-बार साइथ गलत बोल रहा हूँ minus 40 फिर उसके बाद में minus 46 upon 84 हो जाएगा और फिर last में क्या होगा minus 39 upon 84 अब इसको original form में लेके minus 54 upon 84 कितना था minus 9 upon 14 था फिर उससे बढ़ा क्या होगा minus 48 upon 84 यानि minus 4 upon 7 फिर उससे बढ़ा क्या है minus 46 upon 84 जो कितना है minus 23 upon 42 और फिर उससे बढ़ा कितना है minus 39 upon 84 यानि कि 13 upon minus 28 तो ये हमने क्या कर दिया इनको ascending order में arrange कर लिया इसको भी आप वीडियो को पोच करके अच्छे से note कर लीजिए इसे के साथ आज का हमारा lecture खतम होता है max lecture में हम लोग question number 9 or question number 10 को देखने वाले हैं अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए अगर आप लोगों को कोई problem है तो आप हमें comment करके बता सकते हैं और channel को subscribe जरूर कर लीजिए तब तक के लिए thank you